जटाटवी गलज्जल प्रवाह पावितस्थले कलेवलम्ब्य लंबितां भुजंग तुंग मालिकां ढमड्डमड्डमड्डमन्निनादवड्डमर्वयं चकार चण्ड तांडवं तनोतु नः शिव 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 शिव। जटाकटाह संभ्रम भ्रमन्निलिम्प निर्झरी विलोल वीचि वल्लरी विराजमान मूर्धनि धगद्धगद्धगज्ज्वलल्ललाट पट्ट पावके किशोर चंद्रशेखरे रतिः प्रतिक्षणम्।
जय श्री महाकाल। आदेश। मैं chandra nath aghori आप सभी का अपने YouTube channel Chandra Nath Aghori Shiv Shakti Tantra Mantra Kendra में फिर स्वागत करता हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही लाजवाब और बेहतरीन साधना लेकर आया हूँ और सबसे हटके साधना है। तो ये जो साधना है प्रत्यक्ष स्वर्णमाला नायिका की साधना है और जो कि अघोर पद्धति से है। देखिए, जैसे अप्सराएं होती हैं या यक्षिणी होती हैं, ठीक उसी प्रकार आठ नायिका भी होती है, अष्ट नायिका बोलते हैं। तो ये भी देवयोनि में से हैं और जो इनका कार्य था, कहते हैं कि जो ऋषि मुनि साधु संत हुआ करते थे, जो साधनाएं करते थे, साधनाओं में लिप्त रहते थे, हमेशा भक्ति में ही रहते थे, तो उनकी तपस्या भंग, साधना भंग करने के लिए इन नायिकाओं को देवलोक से भेजा जाता था। और ये इतनी शक्ति संपन्न होती हैं और इतनी लाजवाब यानी शक्ति है इनकी कि कोई साधक इनकी साधना कर ले तो वो जग जीत सकता है, जग जीत ही लेता है। बड़ी ही लाजवाब साधना है। तो जो ये नायिका थी, इनका जो कार्य था वो साधनाएं खंडित करने का और साधनाओं में विघ्न डालने का कार्य था, क्योंकि ये इतनी सुंदर होती थी कि ऋषि मुनि जो सैकड़ों सालों से ब्रह्मचर्य में रहते थे, उनका भी ब्रह्मचर्य तोड़ देती थी, क्योंकि इनके अंदर जो काम उक्ता बहुत होती थी, यानी कामुकता और काम वासना, यानी काम शक्ति इनके अंदर कूट कूट के भरी होती थी। तो ये किसी का भी मन मोहने में सक्षम है, किसी को भी अपने बस में करने की इनमें भली भांति कला थी। तो आज मैं जो एक नायिका की साधना देने जा रहा हूँ, जो कि स्वर्णमाला नायिका है और प्रत्यक्षीकरण की साधना है।
अगर कोई साधक स्वर्णमाला नायिका की साधना कर लेता है तो उसके अंदर आकर्षण शक्ति उत्पन्न होने लगती है और उसकी आंखों में एक ऐसा जादू, चमत्कारी, यानी जादू कहूँगा मैं तो, कि अगर कोई उस व्यक्ति से संपर्क करता है साधक से, तो उसी का होकर रह जाएगा। क्योंकि जो स्वर्णमाला है, इन सारी नायिकाओं में आकर्षण क्षमता बहुत ज़्यादा है। ये किसी को भी अपने बस में मिनटों में कर सकती हैं। यही जो अगर कोई साधक सिद्ध कर लेता है इन्हें, तो उसके अंदर भी आकर्षण शक्ति उत्पन्न हो जाती है। और ये इतनी पावरफुल होती हैं कि ये किसी के भी माइंड में घुस सकती हैं। मनमाफिक कार्य करवाया जा सकता है इनके माध्यम से, और किसी की negative energy को भी हटा सकते हो। इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है, क्योंकि बड़ी ही शक्तिशाली होती हैं और सब देव योनि से हैं। तो और बड़ा ही लाजवाब मंत्र है इनका और बड़ी ही अच्छी कार्य क्षमता है। कोई साधक का किसी के बारे में कोई भी यानी कि जानकारी प्राप्त करना चाहता है तो मिनटों में जानकारी देती हैं, हजारों दूर कोश का बता देती हैं कि कौन व्यक्ति किस उद्देश्य से आया, क्या है क्या नहीं है, सारी जानकारी सटीक देती हैं। और इनके माध्यम से negative energy को भी हटा सकते हैं, चाहे कोई भी negative energy हो, कितनी तगड़ी क्यों ना हो। अगर कोई व्यक्ति दसों बीसों सालों से परेशान है और इनके माध्यम से negative energy नहीं हट रही है तो इनके माध्यम से हटाया जा सकता है। देखना अजान हो रही है और मुझे लगता है कि खुदा भी गवाही देना है। तो बड़ी ही लाजवाब साधना है और साधना करें, लाभ उठाएं। यानी कि जितनी भी मैं इन नायिकाओं की तारीफ करूं इतनी कम कम है। और भी बहुत इनके माध्यम से कार्य किए जा सकते हैं। एक तो और एक बात और बताऊंगा कि ये नायिका कोई भी यानी कि वस्तु लाने में सक्षम है। अगर आप कोई वस्तु मंगाना चाहते हैं तो इनके माध्यम से मंगा सकते हैं। कहीं चमत्कार दिखाना चाहते हैं तो बिल्कुल दिखा सकते हैं चमत्कार। तो साधना करें, लाभ उठाएं और अपने जीवन को बल दें। और जो साधक इनकी साधना करता है तो धन, यश, वैभव, कीर्ति सारी समस्याओं से मुक्ति पा लेता है। यानी धन की समस्या कभी नहीं रहती, यश, वैभव वगैरह सब उसके जीवन में स्वयं आने लगते हैं, क्योंकि ये अपने साधक की सभी मनोकामनाएं पूर्ण करती हैं और संसार का हर सुख देने की कोशिश करती हैं। और ऐसा होता ही है 100%, जिसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। तो साधना एक बार जरूर करें।
तो आप sadhna सुन लें। ये sadhna जो 41 दिन की sadhna है और आपको प्रतिदिन 21 माला जाप करना है। sadhna के दूसरे तीसरे दिन से ही दिव्य अनुभव शुरू हो जाते हैं साधक को। तो डरने वाली जैसी कोई बात नहीं है, लेकिन मेहनत करनी पड़ेगी। 21 दिन sadhna काल में ब्रह्मचर्य अनिवार्य है, नॉनवेज का इस्तेमाल नहीं करना है, सब कुछ अनिवार्य है जो सभी साधनाओं में होता है। तो गजब की sadhna है, 41 दिन की sadhna है। 41 दिन में 21 माला प्रतिदिन करनी है। एक लकड़ी की चौकी ले ले, उस पर सफ़ेद वस्त्र बिछा लें, दीपक प्रज्वलित करें तिल के तेल का, भोग में सफ़ेद मिठाई रखें और शराब रखें। दिशा आपकी पूर्व रहेगी, आसन आपका कुशा का रहेगा, माला रुद्राक्ष की रहेगी, वस्त्र आपके सफ़ेद रहेंगे। sadhna काल में ब्रह्मचर्य अनिवार्य है, नॉनवेज का इस्तेमाल नहीं करना है। और आप sadhna संकल्प लेकर भी कर सकते हैं, बिना संकल्प के भी। sadhna काल में जो अनुभव हो सिवाय अपने गुरु के किसी से शेयर नहीं करने। देखिए, जितनी बड़ी यानी जितनी शक्तिशाली sadhna होती है, इतना ही समय लगता है उसे सिद्ध करने के लिए। तो ये जो नायिका है बहुत ही शक्तिशाली, इसे छोटी यानी हल्के में ना लें कोई भी साधक। बड़ी गजब की sadhna है और मेरा मानना है कि आपको ये कहीं नहीं मिलेंगी नायिका की sadhna. ये अष्ट नायिका होती हैं, यानी 8 नायिका होती हैं, और ये भी यक्षिणियों की भांति और अप्सराओं की भांति शक्ति संपन्न होती हैं, और मैं कहूँगा इनसे भी कहीं पावरफुल होती हैं। ये कोई भी वस्तु लाने में सक्षम है। ये sadhna आप किसी भी शनिवार से, रविवार से यानी संडे से शुरू कर सकते हैं। संध्या 8 बजे से शुरू करें, 21 माला प्रतिदिन करें। भोग में सफ़ेद मिठाई रखनी है और आपका शराब रखनी है। तो अब sadhna के अंतिम दिन आपको 11 माला से आहुति करनी है, सभी साधनाओं की बात है। पहले मंत्र सुन लें।
मंत्र थोड़ा बड़ा है लेकिन सिंपल सा है, कोई भी साधक बड़े आराम से कर सकता है। मंत्र है ओम जय जय सर्वदेवा सुरपूजिते स्वर्णमाले होम होम ठा ठा स्वाहा। मंत्र एक बार और सुने। ओम जय जय सर्वदेवा सुरपूजिते स्वर्णमाले होम होम ठा ठा स्वाहा। बड़ी ही लाजवाब साधना है और कोई भी साधक बड़े आराम से कर सकता है। 41 दिन की साधना है, बड़े सिंपल तरीके से कोई भी साधक कर सकता है। तो साधना करें, लाभ उठाएं। अब साधना के अंतिम दिन आपको आहुति करनी है। आहुति किस चीज़ से करनी है वो भी सुन लें। आहुति करनी है आपको हवन सामग्री लें, जौ लें, गूगल, इलायची, लौंगे, काले तिल और शक्कर, गुलाब के फूल ले लें, तिल का तेल लें, घी लें और शराब लें। इन सबको मिक्स कर लें। शराब और घी अलग पात्र में कर लें और 11 माला से आहुति करें। आहुति करते ही साधक को प्रत्यक्ष दर्शन देती हैं स्वर्ण नायिका और स्वर्णमाला नायिका प्रत्यक्ष दर्शन देती हैं और सिद्धि प्रदान करती हैं। तो जो भी साधक है साधना करना चाहते हैं, साधना करें और लाभ उठाएं और अपने जीवन को एक नई राह दें। तो आशा करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और जो वो घंटी होती है उसे ज़रूर दबा दिया करें। तो जय श्री महाकाल।